Hello everybody, my name is Vishwadeep and I welcome you all on Unacademy Computer Science channel. आज gate 24 का Admit Card download होने के लिए अवेलेबल है। आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड अब कर सकते हो। हो सकता है कि सर्वर पे ज्यादा लोड हो क्योंकि सारे students ट्राई कर रहे हो, तो थोड़ा टाइम लग जाए। जब भी आपका वेबसाइट ओपन हो जाए, लॉगिन हो जाए, तो आपके लॉगिन करने के बाद जो आपका ऑनलाइन पोर्टल था वहां से आपको एडमिट कर, Admit Card download करने को मिल जाएगा। जैसे ही Admit Card download हो जाए तो कुछ डिटेल्स हैं जो आपको क्लियरली चेक करनी है, बट उन डिटेल्स पे जाने के पहले मैं एक छोटी सी चीज बता देता हूं। बहुत सारे students जो हैं वो यहां पे थोड़ा सा परेशान हो गए होंगे, अरे सर अब तो Admit Card भी आ गया, एग्जाम बस एक महीना दूर है, अब तो टेंशन और बढ़ गई है, प्रेशर और बढ़ गया है। तो देखो जी, सबसे पहले तो अपने आप को कूल डाउन करो, शांत करो और अपने आप को समझाओ कि बेटा जी ऑल is well. अच्छा, एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूं कि क्या एग्जाम की डेट आपको नहीं पता थी कब होने वाली है? पता थी। <coughs> एग्जाम की डेट अगर पता थी क्या बदली? Admit Card आने से बदली? नहीं। तो फिर प्रेशर एडेड वाला किस चीज का? बस यही है ना कि एग्जाम पास में आ रही है वो तो रोज आएगी, Admit Card आने से उसका क्या लेना देना। सिंपल। तो एक सिंपल सी बात याद रखिएगा कि हम वो वीक लोग नहीं हैं जो हर छोटी-छोटी चीज से खाली डर जाते हैं और प्रिपरेशन छोड़ देते हैं। हम वो स्ट्रांग माइंड वाले बच्चे हैं जो कि ज्यादा प्रेशर डालने पे ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं। अपने आप को याद दिलाओ कि ये एग्जामिनेशन का प्रेशर होना था क्योंकि नेशनल लेवल का एग्जाम है यार, आईआईएससी आईआईटी जैसे प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिलेगा लाखों लोगों के अगेंस्ट जाके, इतना आसान तो नहीं होगा, हमें पता ही था। तो ये प्रेशर तो आना ही था। ये प्रेशर में आके और हम निखर के और अच्छा रिजल्ट लाएंगे तभी तो एडमिशन मिलेगा। यस, तो अब चिंता की कोई बात नहीं है, जो हमने प्रिपरेशन की है बढ़िया थी और एक महीना हमें आगे जाके प्रिपरेशन जो भी प्लान है वो आगे बढ़िया रहेगा, हम टेंशन नहीं लेंगे। एक और चीज का ध्यान रखना है जो प्रिपरेशन में चेंज होगा वो ये है कि आप अगर gate computer science का पेपर लिख रहे हो और वो जो कि दो पेपर या दो अलग-अलग सेशन में होने वाला है, तो आपका जो भी सेशन में फाइनली आपका Admit Card में लिखा होगा कि आपको कौन सा सेशन अलॉट हुआ है, तो जिस भी अलॉटेड सेशन में आपका पेपर हो, मॉर्निंग में हो तो मॉर्निंग में, आफ्टरनून है तो आफ्टरनून में, अब आपको सारे टेस्ट उसी टाइम पर लिखना है। आप चाहे अगर शॉर्ट टर्म टेस्ट या subject wise topic wise test लिखते हैं तो भी आपका स्टार्ट टाइम वही होगा जो आपका एग्जाम का टाइम होगा। अगर मॉर्निंग सेशन है तो 9:30 स्टार्ट करो, सारे टेस्ट लिखना सुबह 9:30 स्टार्ट करो। अगर आफ्टरनून सेशन आपको मिला है एग्जाम में तो 2:30 से स्टार्ट करो। फायदा पता है क्या है, जैसे ही वो घड़ी में कांटा टिक करके साढ़े नौ बजेगी, हमारा बायोलॉजिकल क्लॉक दिमाग का वही होगा, फोकस एक जगह, पूरा का पूरा पेपर पे हम पेपर बढ़िया से लिखेंगे। तो हम अब आदत डालेंगे हमारे दिमाग की, हमारे शरीर की कि साढ़े नौ से साढ़े बारह अगर फोर आफ्टरनून से फोरनून सेशन है तो आफ्टरनून सेशन है तो ढाई से साढ़े साढ़े पांच, हमारा टाइम वही रहेगा कि हमारा बायोलॉजिकल क्लॉक, हमारा माइंड फोकस, कंसंट्रेशन, हमारा दिमाग सब कुछ एक जगह पे कंसंट्रेट करे। पेपर है भैया, बैठना है और हम बेस्ट फोकस के साथ में पेपर लिख पाए। चलिए डिटेल के बारे में बात करेंगे। आपको कुछ ऐसा डिटेल शुरुआत के Admit Card पे देखने को मिलेगा। सबसे पहले अपना नाम और स्पेलिंग करेक्टली चेक कर लेना कि सही है कि नहीं है। रजिस्ट्रेशन नंबर चेक कर लेना, मैंने यहां पे क्रॉस कर दिया है क्योंकि स्टूडेंट का है, पर्सनल चीजें होती है। पेपर का कोड चेक कर लेना, डीए के लिए डीए, सीएस के लिए सीएस अलग आएगा। डेट चेक कर लेना कि सही डेट लिखी है कि नहीं है इस पर्टिकुलर डे के साथ में। फिर यहां पे मिलेगा आपको आपका टाइमिंग कि आपको किस सेशन में अलॉट हुआ है पेपर। तो जिस भी सेशन में अलॉट हुआ होगा वो यहां लिखा होगा। फिर बस वही सेशन हमारे लिए, अब ऐसा सेशन है कि यही हमारे लिए रोज हमारे लड़ाई का टाइम है कि इन तीन घंटों में हम लड़ाई लड़ेंगे। हमारी किससे, हर एक ऑड सिचुएशन से इन तीन घंटों में हमें लड़ाई लड़नी है। तो ये इसी टाइम पर हमें अपने दिमाग को ट्यून करना है, हमें शरीर को, माइंड को, कंसंट्रेशन को, हमारे फोकस को ट्यून करना है। आपका आईडी जो आपने आधार आईडी दे रखा है उसका आईडी यहां पे होगा। अच्छा, यहां पे आपकी फोटोग्राफ होगी, बच्चे की फोटोग्राफ है, मैंने यहां पे आ, बताई नहीं है, शो नहीं की है। आपकी डेफिनेटली फोटोग्राफ होगी और फोटोग्राफ के साथ में ना ऐसे सर्कल में आपका पेपर का नाम और आपका एनरोलमेंट आईडी जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो लिखा होगा। एक बार कंफर्म कर लीजिएगा कि आपका ही फोटो है या किसी और का डाल दिया गया है, है ना। कोई शाहरुख खान या ऐश्वर्या राय का फोटो तो नहीं डाल दिया किसी ने गलती से, है ना। और ये I know आप भी कोई ऐश्वर्या या शाहरुख खान से कम नहीं हो, अपनी जिंदगी के तुम ही हीरो हीरोइन हो, बट फिर भी एक बार चेक कर लेना अपना ही फोटो है और ये सर्कल में जो नंबर लिखे हैं वो सही है या नहीं। फिर यहां पे भी आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर होगा जो मैंने यहां पे हाइड कर रखा है। ये उनके एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए है, हमें नहीं देखना है। नेक्स्ट चीज जो आपको देखनी है वो ये है एग्जामिनेशन सेंटर का कोड। एग्जामिनेशन सेंटर पता होने से हमें यह आइडिया लग जाएगा कि किस सिटी में हमें एग्जामिनेशन सेंटर मिला है और वो हमारे घर से कितना दूर है। अगर सिटी में दूसरी सिटी में है तो आपको अपना ट्रैवल प्लान करना पड़ेगा, आप आराम से एक दिन पहले वहां पहुंच जाइए। अगर बहुत दूर है तो कोशिश करिए दो दिन पहले पहुंच जाए।
ट्रैवल प्लान ऐसे करें, अगर एग्जाम आपका 10 तारीख का है, बहुत दूर है आपका सेंटर, तो फिर आप 8 की नाइट में या 9 की अर्ली मॉर्निंग पहुँचने का ट्राई करो कि बीच में अगर कुछ हो जाता है बाय चांस, आप पब्लिक व्हीकल से जाते हैं, पब्लिक व्हीकल का भरोसा नहीं है, अभी धुंध ज्यादा है, है ना, कोहरा बहुत है अभी northern part of the country में, तो हो सकता है ट्रैवल में कुछ प्रॉब्लम आए। अगर आप पहाड़ों से होके जाते हैं वहां पे बहुत सारे इश्यूज आते रहते हैं, तो एक दिन पहले आप पहुंच जाइए ताकि आपके पास एक दिन का क्या रहे, बफर रहे। एग्जामिनेशन सेंटर का सिटी देख लीजिए, अगर आपको ट्रैवल प्लान करना है तो वो कर लीजिए, स्टे देख लीजिए आसपास। अगर आपका उसी सिटी में घर है जहां पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर भी आया है तो आप उस सेंटर पे सुबह सुबह कैसे पहुंचेंगे उसका एक आइडिया ले लीजिए। अगर आपके पास टाइम है तो एग्जाम के 2 दिन पहले जाके एक बार सेंटर भी देख आना, अभी नहीं, एग्जाम के 2 दिन पहले। हमारे पास एग्जाम के 2 दिन पहले ज्यादा काम होगा नहीं, तो तब आप सेंटर भी देख आना ताकि आपको आइडिया लगेगा कि अच्छा हमें कहां जाके एग्जाम लिखनी है। पर एक बार मैप पे चेक कर लेना कि कितना टाइम लगता है जिस टाइम पे आपको ट्रैवल करना है उस टाइम पर, ठीक है। अब ये तो हो गई आपके पूरी Admit Card की डिटेल। दूसरी चीज जो हम यहां पे देखने वाले हैं वो है इंस्ट्रक्शंस जो दे रखे हैं। पहला इंस्ट्रक्शन यहां पे क्लियर कट लिखा है, an electronic copy of the admit card is not acceptable. मतलब जब आप पेपर देने जाओगे तो आप ई कॉपी नहीं दिखा सकते, प्रिंटेड लेके जानी है। तो a printed copy of admit card must be presented for verification along with the original valid photo identity document submitted at the time of application. जो आपने यहां पे आईडी सबमिट किया था वही वाला आईडी लेके जाना है और ओरिजिनल वाला लेके जाना है, और किसके साथ में, आपके प्रिंटेड इस पर्टिकुलर Admit Card का प्रिंटेड कॉपी के साथ में वेरिफिकेशन के लिए आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे दिखाना है। तो ये डाउनलोड कर लेना पीडीएफ फॉर्मेट में। डाउनलोड होने के बाद अगर ओपन नहीं है तो उसको रीनेम करके डॉट पीडीएफ कर देना ताकि ये ओपन हो जाए। बहुत सारे बच्चों के लिए ओपन हो नहीं रहा है, तो डाउनलोड करने के बाद उसको रीनेम कर देना। रीनेम करने के बाद जो भी नाम डालो डॉट पीडीएफ लिख देना, ओपन हो जाएगी, है ना। फॉर्मेट जो है उसका स्पेसिफाई कर दोगे, ओपन हो जाएगी कॉपी। तो ये इसका प्रिंट निकाल के और आपका वैलिड फोटो आईडी जो ओरिजिनल वाला है, जो आपने यहां पे एप्लीकेशन के टाइम पे दिया था, आधार या कोई भी आईडी, वो आईडी का ओरिजिनल कॉपी दोनों आपको लेके जाने हैं। मान लो अगर आपके पास ओरिजिनल आईडी ऐसा है जिसका फोटोग्राफ अच्छा नहीं है, इसकी प्रिंट ऐसी है जिसका फोटोग्राफ क्लियर दिख नहीं रहा, आपके चेहरे से मैच नहीं कर रहा है, तो उस आईडी के साथ में एक और दूसरा आईडी जिसमें आपका फोटो अच्छे से क्लियर दिखे। जैसे कि बहुत सारे बच्चे हैं जिनके पास अपना आधार पुराना वाला फोटोग्राफ के साथ में है, जो कि बहुत पुराना था, छोटे बच्चे थे तब जब का बनाया हुआ है, उसमें चेहरा क्लियर नहीं दिख रहा है, तो एक आईडी और लेके जाना आधार के अलावा। अगर वोटर आईडी है, पासपोर्ट है या कोई भी दूसरा आईडी आपके पास है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है हो, कोई भी आईडी एक ऐसा इनमें से दे रखा है, देखो क्लियर कट यहां पे, in case the quality of photograph on the ID card document is poor, the candidate must bring an additional, additional मतलब कि दूसरा रिसेंट वैलिड फोटो आईडी जिसमें कि रिसेंट का फोटोग्राफ हो ताकि आपका चेहरा और वो मैच करे, ये लेके आपको जाना है। उनमें क्या हो सकता है, या तो आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस या पैन कार्ड या पासपोर्ट या वोटर आईडी, इनमें से कुछ भी हो सकता है जो गवर्नमेंट इशू करता है। दूसरी चीज यहां लिखी हुई है, To facilitate the identity card by the examination center personnel, candidate are advised to report at examination center 90 days, 90 minutes before, not 90 days, 90 minutes before. Candidates will not be allowed to log in 30 minutes after the start of the exam. Examination के स्टार्ट होने के 30 मिनट के बाद आपको अलाउ नहीं करेंगे, उसके पहले ही चले जाइएगा। 90 मिनट पहले मतलब डेढ़ घंटा पहले पहुंच जाना। ये चीजें ना एग्जाम दिन की बात है, हमारे लिए अभी इतना ज्यादा मैटर नहीं करता है। Copy of their seats permitted, occupy seats etcetera, ये भी 20 मिनट पहले आप अपनी सीट पे जाके बैठ सकते हो। एग्जामिनेशन में आपको वर्चुअल कैलकुलेटर, कैलकुलेटर मिलेगा। आप कोई भी कैलकुलेटर या किसी भी टाइप की घड़ी या किसी भी टाइप के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट या हेवी ऑर्नामेंट्स नहीं ले जा सकते एग्जाम में, तो आप नहीं ले जाइएगा। घड़ी भी नहीं ले जा सकते, किसी भी टाइप की वॉच नहीं ले जा सकते, टाइमर आपके सामने दिखेगा तो आप घड़ी भी नहीं ले जा सकते। Please do not wear it. मेरे साथ ऐसा हुआ था 2018 में पेपर देने गया, मुझे नहीं पता, मैंने देखा भी नहीं, इसको इंस्ट्रक्शन को ठीक से नहीं पढ़ा, मैं अपनी घड़ी लेके चले गया। मैंने एग्जाम लिखा, लिखने के बाद मैं आ गया, वापस बाहर आया, पता चला घड़ी तो वहां भूल गया, वापस गया, वो तो इन्विजिलेटर अच्छा था जो उसने रिटर्न कर दी, वरना बहुत महंगी थी यार, बहुत बड़ा फटका लगता। अरे हाँ हाँ, बहुत बड़ा फटका लगता। तो प्लीज आप अपनी वॉचेस या कुछ भी मत ले जाइएगा। अच्छा, एक और चीज इन्होंने जो यहां दे रखी है स्क्रिबल पैड के बारे में, जो अगर आपको नहीं पता है मैं बता देता हूं कि जो स्क्रिबल पैड है आपको एक मिलेगा रफ वर्क करने के लिए। आपका अगर वो स्क्रिबल पैड पूरा फिल हो जाता है तो उसको आपको सरेंडर करना पड़ेगा, फिर दूसरा मिल जाएगा। बट उस केस में प्रॉब्लम यह है कि जो सरेंडर किया हुआ है वापस रिटर्न नहीं आएगा आपके पास। तो अगर आप स्क्रिबल पैड को अच्छे से यूज नहीं करते हो, मतलब रफ वर्क करने के लिए एक जो पैड मिलेगा जो एम्प्टी पेपर का होगा, उसको अगर अच्छे से यूटिलाइज नहीं करते हो, जल्दी भर जाता है, तो उस केस में आपको वो वाला सबमिट करके और दूसरा नया मिल जाएगा। पर जो सबमिट आपने किया है, सरेंडर किया, वापस नहीं मिल पाएगा। तो आप पुराने वाले क्वेश्चंस जो हैं वो वेरीफाई नहीं कर पाओगे कि आपने सॉल्यूशन में क्या किया था, दोबारा से चालू करना पड़ेगा उसका सॉल्यूशन। ध्यान रखिएगा इस चीज का, अच्छे से यूटिलाइज करना, एक में काम जनरली हो जाता है, है ना। और एक और चीज स्क्रिबल पैड के बारे में यहां लिखी हुई है कि जब आपका पूरा एग्जामिनेशन खत्म हो जाए तो आप स्क्रिबल पैड रिटर्न करके और घर जाइएगा, वरना आप नहीं जाइएगा। स्क्रिबल पैड जब आपको मिलेगा तो अपना नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर उसके ऊपर लिखना है, यह जरूरी है। इसके अलावा यहां क्लियर कट लिखा हुआ है कि अपने पेन पेंसिल खुद से लेके जाने। मैं एडवाइस करूंगा एग्जाम देते वक्त आप पेन पेंसिल लेके जाओ, पर बड़ा वाला बॉक्स मत लेके जाना जिसमें कि बहुत कुछ चीटिंग करने के ऑप्शन देखने को मिले।
इन्विजिलेटर का दिमाग जो है वो उसी तरीके से चलता है कि तुम डब्बा लेके जा रहे हो जिसमें ढेर सारे पेन पेंसिल एटसेट्रा हैं, चीटिंग वीटिंग कर सकते हो, तो वो बाहर रखवा देते हैं। अब छोटी मोटी ऐसी चीजें ना चोरी होने के चांसेस बहुत रहते हैं, तो आप कोशिश करिएगा कि पेन पेंसिल दो दो तीन तीन पेन पेंसिल एटसेट्रा जो भी ले जाओ पॉकेट में रख के ले जाओ और वहाँ रख दो टेबल पे, वापस पॉकेट में रख के ले आना, ऐसा कुछ कर लेना ताकि आपके, आपके पास ना कोई ऑप्शन ना हो या इन्विजिलेटर के पास कोई ऑप्शन ना हो आपको तंग करने के। अरे सर एग्जाम दिन में हमारा वो कंपॉक्स बॉक्स बाहर रखवा दिया एटसेट्रा एटसेट्रा, आप ना फिर यूजुअल से कुछ भी अनयूजुअल होता है एग्जाम दिन में तो परेशान हो जाते हो, तो कोशिश करना ऐसी चीज की, है ना। एक और चीज है, एग्जामिनेशन सेंटर पे आपको कुछ भी आइटम ले जाने की आपको परमिशन नहीं है, और अगर आप ले जाते हो तो फिर हो सकता है कि आपका एग्जामिनेशन जो है वो कैंसिल हो जाए। अगर आप कुछ भी ऐसा करते हो, चीटिंग वीटिंग में इन्वॉल्व रहते हो, तो आपका एग्जामिनेशन कैंसिल कर देंगे, ब्लैकलिस्ट हो जाओगे, उस बार, उस बार का पेपर आपका फिर कैंसिल हो जाएगा, है ना। फिर एक और चीज है, एग्जामिनेशन सेंटर आप छोड़ नहीं पाओगे, तीन घंटे पूरे वहीं बैठना है, तो तीन घंटे बैठने की आदत डालो अभी से। जितने मॉक टेस्ट आज से आप लिखोगे, तीन घंटे बैठना है बिना लू ब्रेक के, बिना टॉयलेट ब्रेक के, बिना अपनी जगह से खड़े हुए। आप अपनी जगह पे खड़े भी नहीं हो पाओगे एग्जामिनेशन सेंटर पे। तो बैठे बैठे तीन घंटे ऐसे आपको बिताने हैं कि आप एग्जामिनेशन से हिले भी ना। मेरे साथ प्रॉब्लम यह होती है कि मैं पानी बहुत कंज्यूम करता हूं तो मुझे टॉयलेट ब्रेक लग जाता है, पर मैं फिर एग्जामिनेशन सेंटर पे कोशिश करता था जब एग्जाम लिखने जाता था कि मैं कम पानी कंज्यूम करूँ ताकि टॉयलेट जाने की जरूरत ना पड़े, क्योंकि तीन घंटे के पहले वो आपको टॉयलेट जाने भी नहीं देंगे, कहीं भी नहीं जाने देंगे। पानी अलाउ करते हैं, अगर आप वाटर बॉटल ले जाना चाहते हो तो ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल ले जा सकते हो, ऐसा लिखा है यहाँ पे कि आप ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल ले जा सकते हो। इसके अलावा एक और चीज लिखी है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए कि अगर आपको असिस्टिव डिवाइसेस चाहिए तो वो आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे पहले शो करनी पड़ेंगी और उसके बाद आप ले जा सकते हो। PWD candidate who have been granted one hour compensatory time in GATE 24 examination are allowed to leave the exam और examination in the examination are allowed to leave the examination hall after two twelve thirty P M in the forenoon session and after five thirty P M in the afternoon session by clicking the submit button only in the presence of invigilator. Once they click the submit button, the responses will be frozen and exam will end for them. तो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए ही ये स्पेशल पॉइंट है। अब मेनली जो हमें प्रिपरेशन में चेंजेस लाने हैं वो यही लाने हैं कि हम अपना टाइमिंग फिक्स करें, तीन घंटा ऐसे बैठने की कोशिश करें जैसे एग्जाम लिख रहे हैं और उसी टाइम पर जिस टाइम पे आपका पेपर आया है। इसके अलावा और भी कोई ऐसी चीज है जो आपको अपनी चेंजेस लाने हैं या इस पर्टिकुलर Admit Card से रिलेटेड आपको है तो आप मुझसे पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, ताकि मुझे आइडिया हो जाए कि अच्छा और क्या प्रॉब्लम है। मैंने सुना है काफी सारे स्टूडेंट बोल भी रहे हैं कि उन्हें अपनी प्राइमरी सिटी नहीं मिल पाई। क्यों नहीं मिल पाई? क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स इतने ज्यादा हैं कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ज्यादा होने की वजह से जितने स्टूडेंट्स को उनकी प्राइमरी सिटी में वो दे पाए Admit Card या सेंटर, वो ठीक है, बाकी को सेकेंडरी सिटी में देना पड़ा। तो कुछ कुछ स्टूडेंट ने मुझे ऐसा बोला, सर मेरा सिटी नागपुर है पर मुझे अमरावती सेंटर मिला है, सेकेंड सेंटर, सेकेंड जो मेरी प्रेफरेंस थी। इन जनरल ऐसा होता नहीं है, पर इस बार इसलिए हुआ क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट शायद ज्यादा है। तो एक बार वो भी चेक कर लीजिएगा, हो सकता है आपको इंस्टेंट ट्रैवल प्लान बनाना पड़े आपके पेरेंट्स को, आप बता दीजिएगा। एग्जामिनेशन सेंटर चेंज होते हैं या नहीं होते हैं इस मोमेंट ऑफ टाइम पे ये मुझे पता नहीं है, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होगा अब जाके। Admit Card आने के बाद अब चेंजेस होना I don't think so possible है। तो फिर आप सब लोग इसी चीज को लेके और एक्सेप्ट कर लीजिए, ज्यादा फ्यूरियस मत होइएगा, अरे सर हमको तो यहां डाल दिया, हमको वहां डाल दिया, इतना दूर जाना है, एटसेट्रा एटसेट्रा। सब कुछ सिर्फ टाइम वेस्ट करेंगे और कुछ नहीं, आपकी प्रिपरेशन कंटिन्यू करते रहिएगा। अगर कोई GATE 25 26 की तैयारी करना चाहता है तो उसके लिए ऑफर है आज रात तक, और ये ऑफर जो है 57% तक का सेविंग का ऑफर है, प्लस एक्स्ट्रा मंथ का सब्सक्रिप्शन का ऑफर है। ये कोड लगा लीजिएगा और सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा प्लस Iconic, ताकि आपको डिस्काउंट और ऑफर मिल जाए। नई बैच भी स्टार्ट हुई है थर्टीएथ ऑफ दिसंबर से, डीबीएमएस कोर्स अंकुश सकलेचा सर के साथ में, तो वो भी आपको एक्सेस करने को मिल जाएगा। एक और बैच सिक्स्थ ऑफ जनवरी से मैं स्टार्ट कर रहा हूं, जिसमें मैं ओरिएंटेशन लूंगा और लेटर ऑन कुछ दिनों में ही एक नया कोर्स भी चालू इसमें मैं करने वाला हूं। तो जल्दी से आप लोग सब्सक्रिप्शन लेके और स्टार्ट कर दीजिए अपनी जर्नी को। उम्मीद करता हूं आप लोगों को काफी सारी क्लैरिटी आ गई होगी। प्लीज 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 अपनी प्रिपरेशन पे ही ध्यान दीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा सिर्फ और सिर्फ अगले 30 दिनों के प्लान पे, ताकि आप ज्यादा से ज्यादा अपने मार्क्स को इंक्रीज कर पाएं और ज्यादा से ज्यादा अच्छा एग्जाम में परफॉर्म कर पाएं। वीडियो अच्छा लगा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। फिर मिलेंगे आपसे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Happy learning, bye bye.